यहां एक पत्नी अपने पती की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती है लेकिन हत्यारा पती गला रेत कर उसकी हत्या कर देता है आखिर क्या है पूरी घटना आईए आपको बताते है नमस्कार मैं हूँ पूजा सिंग और आप देखना शुरू कर चुके है खबर एक्सपर्ट ये दिल दहला देनी वाली घटना यूपी के एक खुशी नगर की है जहां एक बेहद ही हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जहां एक पती नहीं अपनी पत्नी की गला रेत कर हत्या गल दी सबसे हैरान कर देने वाली बात ये है कि पत्नी ने अपनी पत्ती की लंबी उम्र के लिए तीज का निर्जला ब्रत रखा था और उसी पत्ती ने उसे मौत के घाट उतार दिया घटना को अंजाम देने के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया है सुबह हुई तो आरोपी की मा उसे जगानी के लिए कमरे में गई तब जाकर परिवार को पूरी घटना की जानकारी हुई ये दिल दहला देने वाली घटना राम कोला थाना के देवर या बाबु गाम की है पेसे से राजगी मिस्त्री बीरवल ने अपने अवैर संबंदों के चलते पत्मी की गला रेतकर हत्यागर दी खबर के मुताबिक मिस्त्री के गुजरात की एक महिला की साथ अवैर संबंद थे वे महिला को अपनी दूसरी पत्मी बताकर घर में ले आया इसी बात का उसकी पत्मी शीला ने काफी बुरोध भी किया जिसकी वजर से मजबूरन उसे महिला को घर से वापस भेजना पड़ा अपनी प्रेमका को वापस गुजरात भेजने से बीरवल काफी नाराज था वे अपनी पत्मी पर लगातार अत्याचार कर रहा था खबर के मताविक वे हर दिन शराब पीकर अपनी पत्मी को बुरी तरह से बीटता था गुरुबार को बीरवल की पत्मी ने उसकी लंबी उम्र के लिए तीज का निर्जला वरत रखा था रात के समय जब वो सो गई तो बीरवल ने उठकर अपनी पत्नी का गला रेत कर खत्यागर्दी जिसकी वज़े से उसकी मत हो गई सुबह जब कमरे से कोई आवाज नहीं आई तो आरूपी की माँ वहाँ पहुची और भीतर का नजारा देखकर उसके पोस उठ गए बैड के नीचे सीला का सब पड़ा हुआ था वहीं बीरवल मौके पर मौजूद नहीं था इस घटना की खबर तुरंद रामकोला एसचो को दी गई और एसचो डीके सिंग तुरंद पुलिस फोर्स के साथ मौके पर पहुच गई पुलिस अधकारियों की घटना इस तलका जैजा लेते हुए सीला की सब को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है तो वहीं पुलिस आरोपी की तलास कर रही है इस खबर पर आप अपनी कहराय देना चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और साथी साथ खबर पर चैनल को सब्सक्राइब करें